हेलो दोस्तों, आज जो हम लोग video में discuss करने वाले हैं, वो related to auditing से है auditing के भी कुछ video जो आने वाले features में रहेगा, मैं बहुत सारे auditing को पर doubt के लिए मतलब videos upload करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे जो courses है, even Mumbai University में especially और जो CS करते हैं या बहुत सारे courses में का होता है auditing करता है, उसके maximum topics मैं try करूँ है covers करने के लिए, so make sure कि आप already मैंने auditing के बुछ topics बनाया है, तो मैं playlist बनाया हूँ, already महाँ पर जाकर आप देख सकते हैं, तो आज हम लोग basically जो discuss करने वाले हैं, अडिटिंग को पर discuss करने वाले हैं, fraud के उपर, यह mostly अगर आप Mumbai University की बात करते हो, तो Mumbai University में mostly 8 marks का question पूछता है, 8 to 15, कभी कभी KT में जो रहता है, जो लोग का KT लगता है वापस री exam होता है, महाँ पर 15 marks का question पूछता है, so make sure आप वीडियो starting से 1 तक देखो, आपको पूरा समझ में आ जाएगा, और आप खुद own words में क्या कर सकते हो, explain कर सकते हो, तो fraud क्या होता है, देखो fraud मतलब क्या होता, किसी को cheat करना, तीक है, अब यह auditing में आया मतलब क्या होता है, कि जैसे example के तौर पर एक company है, so company में क्या होता है, intentionally क्या, मतलब जान बूच कर क्या करते हैं, employees होता है, management, लोग क्या करते हैं, जान बूच के, कुछ हेरा, मतलब changes करते हैं, और क्या करने के लिए, fraud के लिए, मतलब अपने benefits के लिए, so इसका अगर आप economics, मतलब अगर आप auditing में explain करना चाहते हो, so auditing में कैसे explain करोगे, कि fraud मतलब क्या होता है, miss presentation, what, fraud मतलब होता, miss presentation of, क्या miss, मतलब intentionally, मतलब जान बूच कर, miss presentation of financial information, financial information related to, जो भी accounts है, ठीक है, जो भी transactions है, और कौन का लिए, management employees, मतलब management company का खुद बन्दा क्या करता है, fraud जान बूच के करता है, क्या करने के लिए, और third party भी कर सकता है, और cheat करने के लिए और deceive करने के लिए उसको company को क्या करने के लिए cheat करने के लिए basically fraud किया जाता है तो आपको समझ मैं कि what is fraud fraud मतलब क्या होता है intentionally miss presentation करना fake information जैसे example के तौर पे earning हुआ है 2 lakh या 2 करोड हुआ है दिखाया कितना एक करोड तो एक करोड का क्या हुआ fraud कर लिया किसने किया management कैसे किया by changes उन्होंने क्या किया transactions के जो थे सारे चीज़े रिफेर कर दिया उन्होंने गलत representation कर दिया उसकी वज़े से क्या हुआ fraud कहलाता है so I am so understand what is fraud अब तीन टाइप के fraud होता है अगर आप देखोगे there are three types basically दो टाइपस होता है बट थर्ड वाला आप देखोगे तो same as it is होता सिर्फ वहाँ पे goods और cash का difference आ जाता है so पहला जो है वह manipulation करना और उसके बाद जो है सेकेंड वाला आप देखोगे first is manipulation फिर second जो है miss appropriate appropriation of cash और दूसरा miss appropriation of goods तो यह देखो cash और goods में सिर्फ थोड़ा सा difference होता है cash और goods में हम लोग आगे देखेंगे so manipulation करना manipulation करना मतलब changes करना ठीक है आपने समान खरीदा दो लाग का ठीक है 먹iti कितना होना चाहिए दो लाग नकिन इंटरी उसमें कितना कर दिया एक लाग तो मतलब क्या kiya, changes कि कि किसने changes क्या, employees simplicity time that is what manipulation में चैंज्य करना चैंज्ज करनाados भाई दिखा रहे है 2 लाग का ship उसमेंमें किया, changes बही है और उसमें क्या होता है manipulation में there are 3 types एक not recording of transaction, तो not recording of transaction मतलब क्या किया, भाई, company में गया, किसी ने machinery खरीद लिया, ठीक है, या base दिया, और उसका क्या किया, entry नहीं किया, ठीक है, basically हम लोग क्या करते है, transaction account में, posting करते हैं, डालते कि भाई, इतना आया, इतना गया, पड़ अकर उसका record नहीं किया, तो क्या हो गया not recording, इसकी वज़े से क्या होता, fraud होता है, दूसरा recording dummy transaction, dummy transaction मतलब example के दौर पे कुछ खरीदा ही नहीं, फिर भी दिखा दिया उसमें, या किसी ने खरीदा और नहीं दिखाया, चीक है, या fake information, मतलब fake transaction दिखा दिया, तो that is what dummy, so dummy transaction का भी recording क्या होता है, fraud होता है, फिर उसके ब करता है कि fraud, लोग क्या करते है, fraud company में employees करते है, अब दूसरा आता है mis appropriation of cash, अब यहाँ पर cash की बाता है, तो company अगर cash payment कर रहा है, या cash receive कर रहा है, तो उसमें क्या करते है, fraud करते है, जैसे, पहला जो point है, from cash receive, अगर cash receive होता है, तो उसमें क्या, देखो, इसका fraud होता है, not recording of किया तो उसके वज़े से क्या होता है। नहीं किया तो तीमिंग अंट लेंडिंग में मतलब यह हुआ कि इंट्री को दिखाने यह नहीं अब देखो टीमिंग करना मतलब हुआ की जैसे एक्जम्बल के तौर पे किसी बंदे ने एक्स वाजट परसन ने क्या किया एक सब्सक्राइब करने के लिए एक लाग दिया उसने मुझे क्या करने के लिए के लिए मैं बुझे क्या करना चीह है सो करने एकांट में लेकिन मैंने आगेने डिखा रहे है बठीक्चलिक और म महां पर ले दि ओर लेंडिंगरा ना मतलब इतक्या होता है कि रिकॉर्ण दिखाने ने और क्या करना अकॉंड में आशू ये नहीं कल देडिलिक एं के सकता है नंगर्णु करता है। चाहिकेत क्या लिए मतंतर इसी को फॉर्ण। निकालता है परड़े का तो सोचो कितना फ्रॉड हो रहा है उसमें तो ऐसा भी फ्रॉड करना देटिस्टाइस प्रॉड में आज बैलन्स समय में दो अब उसके बाद आता है मिस अप्रॉप्रोप्रेशन ऑफ गोड्स सेम वे गोड्स में भी क्या होता देखो उसका इसे का भी फेस्फोर ना करें और उसमेंसे आदा जूल कर दिया मतलब क्या क्या किया जैसे क्व्य तौरभ एक इस्टोर है इस्टुरमें क्या होता है, मेनेजर रहेगा और एक supplier रहेगा भाई, supply करने वाला और मतलब धेर सारे hes ngauts रहेंगे, तो क्या किया जो tempo अला था, उसने क्या किया, धेर सारा, मतलब समान रखा, लेकिन उसमें से क्या किया, एक पिस निकाल लिया, तो कैसे हो गया हो, stock था, stock में से क्या किया है, manager ने निकाल लिया, अपने self-use के लिए, तो वो भी क्या कर सकता है, वो भी एक type का क्या होता, fraud होता है, तो I hope so, कि आपको समझ में आ गए रहेगा, what is fraud, and what are the types of fraud, आगे चलके बहुत सारे videos भी जो रहेगा, auditing को पर मैं upload करूँगा, जिससे आपको काफी helpful मिलेगा, so make sure subscribe the channel, अगर आपको कुछ भी doubt आता है, कुछ अलब topics का आपको auditing के चाहिए, तो make sure add your comments, definitely sure I will upload a video as soon as possible, thank you so much guys for watching video,